हाल ही में ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया, पाकिस्तान ने ईरान के ऊपर अटैक किया। ये दोनों एक दूसरे के ऊपर अटैक करने के बाद एकदम से सुलह कैसे कर बैठे, इनके पीछे के क्या फैक्टर्स हैं, इसमें रशिया, चाइना और यूएसए के साथ साथ सऊदी अरेबिया की क्या geopolitics इन्वॉल्व है। ये पर्टिकुलर इशू इतना सिंपल नहीं है जितना आपके सामने यूट्यूब के मंच पे और इधर उधर पेश किया जा रहा है। ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड इशू है और इस वीडियो में हम इन सारे कॉम्प्लिकेशंस को समझेंगे, क्योंकि अगर आप ये चीज़ को जान लेंगे कि इस पूरे इशू के पीछे का खेल क्या है तो आपको समझ आएगा कि इसी के पीछे Kulbhushan Jadhav के अबडक्शन का जो राज है वो भी छुपा हुआ है और इंडिया के ट्रायम्फ 400 परचेज करने का राज भी छुपा हुआ है। तो आइए इस गेम को ध्यान से समझते हैं और आज के इस वीडियो में हमारी यही पहल रहेगी। जब ब्रिटिशर्स बेसिकली भारत में आए थे तो भारत को उन्होंने जब अपनी कॉलोनी बनाया तो उस समय ब्रिटिश का एक फ्रंटियर प्रोविंस होता था Balochistan. Balochistan का उस समय बॉर्डर होता था ईरान के साथ। अब ब्रिटिशर्स ये चाहते थे कि ईरान और ब्रिटिश इंडिया, जिसकी एक फ्रंटियर बाउंड्री होती थी Balochistan में, उसको किसी तरीके से सेटल की जाए, लेकिन ब्रिटिश इस काम में नाकाम रहे। उन्होंने तीन बार कोशिश जरूर करी, 1871 में, 1896 में और उसके बाद फाइनली 1905 में। ये तीन अलग अलग टाइम्स पे ब्रिटिशर्स ने ईरान के साथ Balochistan को पकड़ के एक फाइनल बॉर्डर बनाने की कोशिश जरूर करी, लेकिन उस काम में वो नाकाम रहे। सबसे बड़ा नाकामी का कारण ये था क्योंकि जो Balochistan का प्रोविंस था, उस Balochistan के प्रोविंस पे अफगानिस्तान का भी एक क्लेम हुआ करता था और साथ ही में ईरान का भी एक क्लेम हुआ करता था। तो क्योंकि ये दोनों देश एक तरीके से Balochistan के प्रोविंस को क्लेम किया करते थे, इस रीज़न से ईरान ने उस समय इस बॉर्डर को एक्सेप्ट करने से रिजेक्ट कर दिया। लेकिन ब्रिटिशर्स ने अपनी ही तरफ से 1871, 1896 और 1905 में अलग अलग अग्रीमेंट्स के तहत अपनी तरफ से एक यूनिलैटरल बॉर्डर Balochistan और ईरान के बीच में बना के थोप दिया। अब जब ब्रिटिशर्स पूरे सब कॉन्टिनेंट को छोड़ के गए तो उस समय यहाँ पर शीत युद्ध यानी कि कोल्ड वॉर स्टार्ट हुआ। जब कोल्ड वॉर स्टार्ट हुआ तो उस समय Balochistan जो है, ब्रिटिशर्स जब उसको छोड़ के गए तो वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री थी और उस इंडिपेंडेंट कंट्री को पाकिस्तान ने इलीगल तरीके से फोर्सेबली उसको अक्वायर किया। और जब उसको फोर्सेबली उसने अक्वायर कर लिया, इस पर्टिकुलर इंसिडेंट के बाद पाकिस्तान की एक मुहिम ये चली कि उसने Balochistan को अपने कब्जे में लाने की पूरी कोशिश करी। अब जाहिर सी बात है कि अगर ब्रिटिशर्स जब थे तो उस समय अगर ईरान और अफगानिस्तान के बीच में Balochistan के प्रोविंस के ऊपर क्लेम्स हुआ करते थे तो अब ये थ्री पार्टी क्लेम्स हो गए, यानी कि अब पाकिस्तान ने एक टेरिटरी को फोर्सेबली अक्वायर करा तो पाकिस्तान का एक क्लेम Balochistan पे बना। उस Balochistan के साथ अब पाकिस्तान की बाउंड्री ईरान के साथ थी और इस ईरान के बाउंड्री के बीच में और पाकिस्तान की बाउंड्री के बीच में iran-Pakistan के क्लेम्स थे। लेकिन साथ साथ अफगानिस्तान, जैसा मैंने आपको बताया, वो भी Balochistan के कई इलाकों को क्लेम करता था क्योंकि उसकी पश्तून डोमिनेंट पॉपुलेशन Balochistan में रहती थी।
तो कहने का मूल रूप से मकसद ये है कि उन्नीस सौ सैंतालीस से जब से भारत का बंटवारा होके उस बंटवारे के बाद एक भूखा नंगा देश पाकिस्तान पैदा हुआ, तब से इस पर्टिकुलर टेरिटरी का जो Balochistan की टेरिटरी है, ये कोई स्टेबलाइज्ड टेरिटरी नहीं थी। 1948 में जब पाकिस्तान ने उसको ऑक्यूपाई कर लिया, उस ऑक्यूपेशन के बाद से ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के बीच में Balochistan में टेंशन हमेशा से रहते थे। लेकिन क्योंकि जब शीत युद्ध स्टार्ट हुआ 1950 के दशक में, 1950s में जब कोल्ड वॉर स्टार्ट हुई, तो उस समय कोल्ड वॉर के दौरान क्योंकि अमेरिका ने एक अम्ब्रेला अलायंस बनाया हुआ था जिसका नाम था बगदाद पैक्ट, उस बगदाद पैक्ट के तहत, जिसको सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन या सेंटो भी उस समय कहा करते थे, उसके तहत अमेरिका ने पाकिस्तान को और ईरान को एक ही अम्ब्रेला अलायंस में रखा था। अब जाहिर सी बात है कि यहाँ पर पाकिस्तान और ईरान जो दोनों अलग देश हैं, अलग इस कारण से हैं क्योंकि पाकिस्तान में जो मुसलमान रहते हैं वो सुन्नी मुस्लिम हैं ज़्यादा से ज़्यादा नंबर में, मेजोरिटी नंबर में, और ईरान में जो ज़्यादा से ज़्यादा मेजोरिटी रहते हैं वो शिया मुस्लिम हैं। अब शिया मुस्लिम सुन्नी मुस्लिम में वैसे भी बहुत डिफरेंसेस रहते हैं, लेकिन इन दोनों के बीच में इन डिफरेंसेस के बावजूद अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन सेंटो के तहत ये दोनों के दोनों देश एक दूसरे के साथ बहुत प्रॉक्सिमिटी बना के हमेशा से रहते थे। 1965 की जंग जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में, उस समय ईरान ने पाकिस्तान का सपोर्ट किया था, और तो और उस जंग में ईरान ने पाकिस्तान को 2 लाख टन ऑयल भी दिया था। इसके साथ साथ सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि 1971 की जंग यानी कि 1971 में जब भारत पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ, तो उस समय फिर से अगर हम देखें ईरान का रवैया, तो ईरान ने फिर से पाकिस्तान का समर्थन किया और ईरान के समर्थन में उस समय टर्की नामक देश भी जो है वो भी एक देश ऐसा था जिसने पाकिस्तान का समर्थन भारत के खिलाफ किया था। तो ईरान, टर्की, ये दोनों देश हमेशा से 1965 से लेकर 1971 की जंग तक जो है पाकिस्तान का साथ देते रहे। लेकिन चीज़ें बदली, चीज़ें बदली 1979 में, क्योंकि 1979 में ये हुआ कि जब ईरान में एक रेवोल्यूशन हुआ और एक क्रांतिकारी आने के बाद जो प्रो अमेरिका की सरकार रेजा शाह पहलवी की वहां पर बैठी थी, उसको हटाने के बाद आयतुल्लाह खोमेनी ने एक नया रेवोल्यूशन करके एक थियोक्रेटिक स्टेट, थियोक्रेटिक स्टेट यानी कि एक रिलीजियस स्टेट का गठन किया। तो उस समय ईरान के अंदर जो ये रेजीम चेंज हुआ 1979 में, ये रेजीम एक ऐसा रेजीम आया 1979 के बाद जो एंटी यूएस हो गया। अब अगर ये रेजीम एंटी यूएस हुआ तो उस समय जाहिर सी बात है कि यूएस ने इस चीज़ का रिस्पॉन्स दिया अफगानिस्तान में एक जंग छेड़ के। और अफगानिस्तान में जंग कैसे छेड़ी कि उन्होंने पाकिस्तान का प्रयोग करके 1979 में अफगानिस्तान के अंदर इंटरनल डिस्टर्बेंसेज इस प्रकार के कर दिए कि सोवियत को अफगानिस्तान को इन्वेड करना पड़ा। और जब सोवियत अफगानिस्तान के अंदर इन्वेड करके 1979 में आया तो उस समय ईरान को सबक सिखाने के लिए पाकिस्तान का मदद लेते हुए अमेरिका ने सऊदी अरेबिया को भी अफगानिस्तान के थिएटर में जोड़ दिया। अब ईरान के सामने एक जगह पर यह फ्रंट था कि उसको एक जगह पर अपनी ही बाउंड्री के अफगानिस्तान की टेरिटरी में सोवियत से भी अपने आप को बचाना था, और सोवियत को लड़ने के लिए वहां पर पाकिस्तान, एकदम फोरफ्रंट पे जो अफगानियों का प्रयोग कर रहा था, सऊदी अरेबिया जो कि फोरफ्रंट पे रह के ईरान को काउंटर करने के लिए, शिया देश को काउंटर करने के लिए अफगानियों की मदद कर रही थी, और अमेरिका जो पैसा, आर्म्स, असला, एमुनिशन लगाकर इन सारे गेम्स को उस समय खेल रहा था। तो 1979 में ईरान को इस तरीके से काउंटर करने की कोशिश की गई। 1980 1980 से ईरान इराक युद्ध भी छेड़ दिया गया और इस युद्ध को छेड़ने वाले फिर अमेरिका था। अमेरिका ने उस समय इराक का प्रयोग किया। इराक में जो सुन्नी लीडर था सद्दाम हुसैन, उसको सपोर्ट करके उसको असला बारूद पैसा दे के उसको बोला कि आप ईरान के ऊपर अटैक करना शुरू कर दीजिए। तो हर तरफ से कोशिश अमेरिका की 1979 के बाद ये थी कि किसी भी तरीके से ईरान की रेजीम जो अयतुल्ला खोमेनी की आई है उसको गिराया जाए और नई रेजीम वहाँ पर लगाई जाए। लेकिन क्योंकि नई रेजीम लाना वहाँ पर इतना ईजी नहीं था, तो इस कॉन्टेक्स्ट में ईरान उस समय बहुत ही ज़्यादा गहरे संकट और प्रेशर में था, ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा। अब जैसे जैसे समय आगे बढ़ा, ईरान ने उस समय पाकिस्तान को काउंटर करने की एक पूरी की पूरी गेम प्लान बनाई। ईरान ने ये चीज़ तो समझ ली कि शीत युद्ध में ये जो बड़े बड़े प्लेयर्स अमेरिका और सोवियत अफगानिस्तान के अंदर घुसे हुए हैं, ये ज़्यादा समय जंग नहीं छेड़ पाएंगे। और वही हुआ, क्योंकि 1985 तक, 1985 तक सोवियत बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह से हार चुका था अफगानिस्तान में, और अगले ही तीन दशक, तीन साल के अंदर अंदर यानी कि 1988 तक, 1980 के दशक के ख़त्म होने तक, 1988 तक सोवियत ने अपने हाथ खड़े करके अफगानिस्तान से रिट्रीट कर लिया। लेकिन अफगानिस्तान से सोवियत तो रिट्रीट करके चला गया, लेकिन उस पूरे दौरान 1979 के बाद ईरान का रवैया दूसरे देशों को लेके क्या था? सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जानने की यह है कि ईरान का रवैया भारत को लेके एकदम से 1979 के बाद बदल गया। अभी तक ईरान जो हमेशा से पाकिस्तान का समर्थन करता आ रहा था, उसने 1980 से भारत के साथ एक नई रणनीति के तहत नए तरीके से एंगेज करना चालू किया, क्योंकि अब ईरान को ये लगने लगा कि जितना मैं भारत के साथ एंगेज करूंगा उतना ही मेरे को पाकिस्तान को काउंटर चेकमेट करने की शक्ति मिलेगी। और भारत ने भी उस समय, क्योंकि वो अफगानिस्तान पे नज़र रखना चाहता था, अफगानिस्तान में नज़र रखने के लिए उसके पास सोवियत का एक तरीका था, और अगर उसको ये लगने लगा कि अगर मुझे ईरान का फ्रंट मिल जाए तो ईरान के फ्रंट से मैं अफगानिस्तान के साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण तरीके से पाकिस्तान की हरकतों पे भी और पाकिस्तान की गतिविधियों पे, खास करके Balochistan में भी जो हो रहा है वहां पर भी नज़र रख पाऊंगा। तो उस समय 1980 के दशक की ये बात है कि जब भारत ने अपना Balochistan के अंदर ईरान से मदद लेते हुए अपना कोवर्ट प्रेजेंस बनाने की शुरुआत करी। भारत की research and analysis wing r&aw जो है, उसने ईरान के साथ एंगेज करके 1980 के पूरे दशक में Balochistan के अंदर जाकर अपनी पूरी गहरी प्रेजेंस बनाई। अब ये हुआ लेकिन कि पाकिस्तान और ईरान के रिश्ते over a period of time दिन पर दिन खराब होते गए। जब शीत युद्ध खत्म हुआ 1990 में, तो 1990 के शीत युद्ध खत्म होने के बाद बेनज़ीर भुट्टो जो उस समय पाकिस्तान में थी, उस समय बेनज़ीर भुट्टो ने ईरान के साथ रिश्ते इंप्रूव करने की कोशिश करी। रिश्ते इंप्रूव करने की कोशिश कुछ ऐसी हुई कि भाई उसने नेचुरल गैस खरीदनी शुरू करी ईरान से तो उसको लगा कि अगर एक खरीद फरोख्त का अग्रीमेंट कर लेंगे तो शायद इससे कहीं ना कहीं ईरान को हम प्लीज़ कर पाएंगे। और Balochistan में जो टेंशन चल रही हैं और जो क्लेम्स पा, ईरान पाकिस्तान की इस टेरिटरी के ऊपर बार बार ले रहा है वो ग्रेजुअली कम हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बेनज़ीर भुट्टो की ये जो परिस्थिति थी वो गंभीर इसलिए हो गई क्योंकि उन्नीस सौ छियानवे यानी कि 1996 में तालिबान ने अफगानिस्तान का टेक ओवर कर लिया। अफगानिस्तान में जब तालिबान का टेक ओवर हुआ तो तालिबान को कंट्रोल करवाने वाले उस समय तीन बड़ी शक्तियां थीं। एक फ्रंट लेवल पर पाकिस्तान, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और सऊदी अरेबिया, इन तीनों देशों ने कूटनीतिक लेवल पर, डिप्लोमेटिक लेवल पर तालिबान को 1996 में रिकॉग्निशन दिया और बैक एंड पे इन तीनों देशों को सपोर्ट करने वाली यूएस थी। तो यूएस का इंटरेस्ट 1996 में तालिबान को सपोर्ट करने का ये था कि भाई तालिबान को अगर हम सपोर्ट करेंगे तो तालिबान अफगानिस्तान में और अफगानिस्तान के बगल में ईरान है, ईरान में रजीम ऐसा है जो अमेरिका के खिलाफ है, तो हम पाकिस्तान अफगानिस्तान के थ्रू ईरान के ऊपर नज़र रख पाएंगे। इस कॉन्टेक्स्ट की वजह से ये हुआ कि तालिबान के आने की वजह से ईरान पाकिस्तान के रिश्ते फिर से वापस से ख़राब होने लग गए। लेकिन जब 9/11 हुआ, जब 2001 में टेररिस्ट अटैक हुआ और उस टेररिस्ट अटैक के बाद अमेरिका का जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर गिरा, तो इस वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के बाद ईरान को एक चीज़ अब ये समझ आने लग गई कि भाई अगर मुझे अपनी सिक्योरिटी इंश्योर करनी है तो मुझे कुछ ऐसी शक्तियां प्राप्त करनी पड़ेंगी जिसकी वजह से मुझे पूरे विश्व तौर पर कोई तंग ना कर पाए। और उसने सोचा कि भाई अब 2001 के बाद क्योंकि अमेरिका अफगानिस्तान में बिजी होने जा रहा है, वहां पर एक जंग छेड़ के लड़ाई लड़ेगा, और साथ साथ उसने 2003 में इराक को इन्वेड कर दिया। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये हुआ कि अफगानिस्तान की टेरिटरी और इराक की टेरिटरी में जब अमेरिका व्यस्त हो गया एक लड़ाई लड़ने में 2001 और 2003 से, तो उसके बाद ईरान ने अपना न्यूक्लियर कार्यक्रम को बहुत अग्रेसिव लेवल पे आगे बढ़ाया, जिसको उसने पहले हल्के फुल्के लेवल पर बना के छोड़ रखा था, और 2005-6 तक एक ऐसी परिस्थिति पैदा कर दी कि 2005-6 में उस समय जो ईरान का प्रेसिडेंट हुआ करता था, ईरान का राष्ट्रपति जिसका नाम था मोहम्मद अहमदी निजाद, उसने एक 2006 की बात है कि पूरे विश्व स्तर पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरे विश्व के रिपोर्टरों को उसने ले जाकर एक फैसिलिटी में ईरान के न्यूक्लियर बम दिखाने शुरू कर दिए। उसने बेसिकली कुछ ऐसा आर्सेनल दिखाया लोगों को जिसने जिसके तहत उसने ये बताने की कोशिश करी कि इस पर्टिकुलर कमोडिटी का प्रयोग करके हम चंद दिनों के अंदर अंदर एक न्यूक्लियर बम असेंबल कर सकते हैं और इससे अब हम अपनी सिक्योरिटी को इंश्योर करेंगे। जब ईरान ने ये न्यूक्लियर गेम खेलना शुरू करा तो जाहिर सी बात है कि इसका सबसे पहला स्ट्रेस पाकिस्तान के ऊपर पड़ा, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसी शक्ति थी जिसने बेसिकली चंद साल पहले ही भारत के साथ कंपटीशन में उन्नीस सौ अट्ठानवे नाइनटीन में एक न्यूक्लियर वेपन टेस्ट करके अपने आप को भी न्यूक्लियर वेपन स्टेट डेजिग्नेट करवाया था। सबसे बड़ा स्ट्रेस उस टाइम पे दूसरी जो शक्ति हुई वो थी इसराइल, क्योंकि अब इसराइल को ये लगने लगा कि मुझे कुछ भी करके ईरान के न्यूक्लियर वेपन को तोड़ना है, क्योंकि अगर एक शिया ईरान ने न्यूक्लियर वेपन बनाया और यहाँ पर यहूदी लोग जो ज्यूज हैं, हम लोग इसराइल के, हमारे पास एक न्यूक्लियर वेपन है, तो जो तीसरी शक्ति जिसके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं रहेगा वो है सऊदी अरेबिया। तो इसकी वजह से सऊदी न्यूक्लियर वेपन बनाएगा और पूरा मिडल ईस्ट और पूरा वेस्ट एशिया न्यूक्लियराइज हो जाएगा। सऊदी अरेबिया को ये चीज़ देख के और खलबली मचने लग गई, उसको ये लगने लगा कि भाई यहूदियों के पास वेपन है, यहाँ पर अहमदीनेजाद बोल रहा है कि चंद दिनों में हम अपना बम असेंबल कर लेंगे, तो कहीं ऐसा ना हो कि सुन्नी लोगों के पास एक सुन्नी बम ना हो। पाकिस्तान ने बोला कि हम सुन्नी मुसलमानों के रक्षक हैं, तो हम उस समय सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के मुंह पे एक घुमारी चपेट मारी और बोला कि तुम्हारी कोई हैसियत और औकात नहीं है, तुम सुन्नी मुसलमानों के कोई बहुत बड़े रक्षक नहीं, तुम तो भक्षक हो, तो तुम चुप रहो। तो उस समय यही हुआ कि भाई पाकिस्तान के बीच में, सऊदी अरेबिया के बीच में, इसराइल के बीच में, इन सारे देशों के बीच में खलबली ये मचने लग गई कि यदि ईरान ने अपना बम बना लिया तो पूरा मिडल ईस्ट और डिस्टेबलाइज होगा। जैसे जैसे ये चीज़ें चल रही थी, उस समय का अमेरिका का राष्ट्रपति ओबामा था। ओबामा ने ये चीज़ को समझी और कूटनीतिक लेवल पर ओबामा ने ईरान के साथ एंगेजमेंट चालू किया। ओबामा का एंगेजमेंट इस पॉइंट पे ड्रिवन था कि हम किसी तरीके से ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को डिले करते हैं। डिले करने का तरीका ये है कि भाई ऐसी कंट्रोल की रेजीम लगाएं ईरान के ऊपर कि जिसकी वजह से ईरान को ये भी ना लगे कि हमने उसके न्यूक्लियर वेपन या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजीज को छीन लिया है, पर हम कुछ ऐसी परिस्थिति पैदा कर दें कि जिससे ईरान चंद दिनों के अंदर या चंद महीनों के अंदर बम असेंबल ना कर पाए। अगर कोई ऐसी परिस्थिति हो तो ईरान को अपने बम असेंबल करने के लिए कई सालों का गठन करना पड़े। और इसके तहत 2011 में और 2012 में ओबामा ने ईरान के साथ एक न्यूक्लियर डील साइन करी और वो न्यूक्लियर डील के तहत जब ईरान और यूएस एक दूसरे के साथ क्लोज होने लग गए तो जाहिर सी बात है कि इसकी इरिटेशन सऊदी अरेबिया, इसराइल और बाकी प्लेयर्स को हुई और खास करके पाकिस्तान को हुई, क्योंकि उसको बार बार ये लग रहा था कि अगर अमेरिका का पेट्रोनेज पाकिस्तान से शिफ्ट होके ईरान की ओर चला जाएगा और अगर पाकिस्तान को ये लगने लगा कि अमेरिका सारा ध्यान मुझे छोड़ के जो है वो बेसिकली ईरान के ऊपर लगाएगा तो मैं तो लावारिस हो जाऊंगा। भाई तुम तो पैदा ही लावारिस हुए हो, तो तुम्हारे पास तो वैसे ही तुम्हारे को कोई भी सड़क पे पड़ा हुआ आते जाते तुम्हारे को लाती मारेगा। लेकिन ये चीज़ पाकिस्तान को बहुत खलबलाने लगी। इस कॉन्टेक्स्ट में ये हुआ कि उस समय पाकिस्तान का एक राष्ट्रपति हुआ करता था जिसका नाम था Asif Ali Zardari. I am sure आप सभी ने सुना होगा। और शायद एक पॉइंट में जो आपको अब बताने जा रहा हूँ, आप लोगों को ये बात कभी नहीं पता होगी कि आसिफ अली जरदारी जो है पाकिस्तान में एक शिया मुस्लिम था। उस समय आसिफ अली जरदारी जो कि एक शिया पाकिस्तान का मुस्लिम राष्ट्रपति था, उस व्यक्ति ने, आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान का हेड होने के नाते ईरान के साथ एंगेजमेंट चालू किया और ये चीज़ एंगेजमेंट देख के जो है सऊदी अरेबिया को बिल्कुल पसंद नहीं आया। सऊदी अरेबिया ने कहा कि भाई तुम जैसे भूखे नंगों को हम कितने सालों से पाल रहे हैं और तुम हमारे से हमेशा भीख मांग के ये ले जाते हो कि भाई हमारे को जो है पैसा दे दो, क्योंकि हम हम जो है सुन्नी मुसलमान हैं और आप सुन्नी मुसलमानों के जो है सबसे बड़े रक्षक हो।
अब तुम जो है ये ईरान के साथ जा रहे हो और इनके साथ एंगेज करने की कोशिश कर रहे हो। तो आसिफ अली जरदारी का रेजीम चेंज करवाने में सऊदी अरेबिया का बहुत बड़ा हाथ था। तो सऊदी अरेबिया ने इमीडिएटली अपनी इंटेलिजेंस को लगा के रॉयल सऊदी इंटेलिजेंस का प्रयोग करके पाकिस्तान के अंदर आसिफ अली जरदारी की सरकार गिराई और उन्होंने उसके बाद तुरंत जो है नवाज शरीफ को इलेक्ट करवा के जो है एक सुन्नी मुस्लिम जो था, जो कि प्रो सऊदी अरेबिया और एंटी ईरान था, वो रेजीम चेंज करवा के कम से कम पाकिस्तान को उस गेम से बाहर कर दिया जिसमें America already nuclear deal sign करके कूद चुका था। तो सऊदी अरेबिया भी ये नहीं चाहता था कि एक नया प्लेयर पाकिस्तान भी वहां पर कूद जाए अमेरिका के साथ साथ। तो सऊदी अरेबिया का ये रोल रहा। और इस कॉन्टेक्स्ट में ये हुआ कि जब नवाज शरीफ की सरकार रही लंबे समय तक, तो नवाज शरीफ ने ईरान के साथ किसी प्रकार की एंगेजमेंट कोशिश नहीं करी। और अभी जब नवाज शरीफ के हटने के बाद इमरान खान आया था, तो इमरान खान के दौरान तो एक चीज़ ये हो गई थी कि इमरान खान तो अपने आप को पता नहीं क्या समझने लग गया था। उसने तो ये सोचा कि मैं सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में सुलह करवाऊंगा। अरे भाई, सुलह करवाने वाले वो लोग होते हैं जिनके पास शक्ति होती है, जो शक्ति का प्रदर्शन करते हैं। तुम्हारे पास शरीर पे पहनने के कपड़े और मुंह में डालने के लिए रोटी नहीं है, चलते फिरते लोग तुम्हारे मुंह से निवाला छीन लेते हैं और तुम आज की डेट में जो है मतलब सऊदी अरब और ईरान के बीच की रेप्रोचमेंट कराओगे। कम से कम ऐसे ख्वाब रखना भी तुम्हारे जैसे लोगों के लिए मतलब एक बदनसीबी है। तो इमरान खान का भी समय कोई बहुत ज़्यादा रहा नहीं, आप जानते हैं, और उसकी सरकार भी तुरंत गिर गई क्योंकि उसके आर्मी और आईएसआई के साथ खुद के ही बहुत इंटरनल डिफरेंसेस हो रहे थे। तो कहने का मूल रूप से मकसद एक है कि पाकिस्तान के आसिफ अली जरदारी के दौरान ईरान के साथ रिश्ते अच्छे हुए और उस पीरियड को छोड़ के पाकिस्तान ईरान के बीच में नंबर वन हमेशा टेंशन ही रही। अब सबसे बड़ी बात यह है कि एक ये जो संगठन है जिसका नाम है जैशुल अदल, ये जैशुल अदल नामक संगठन जो है ये 2002-2003 में बनी थी। उस समय इसका नाम था जांदुल्ला। अब ये जांदुल्ला जो थी उस समय बनाई गई थी Balochistan के इलाके में। अच्छा, अब जो Balochistan का इलाका है इसको ईरान भी क्लेम करता है, मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में भी बताया था। इसको पाकिस्तान भी बोलता है कि ये हमारा इलाका है। अब जो ईरान है वो Balochistan के इस इलाके को इसलिए क्लेम करता है क्योंकि वो कहता है कि भाई Balochistan के इलाके में हमारे वहां पर शिया मुसलमान रहते हैं जो कि ईरान के सिस्तान प्रोविंस से लेके Balochistan पाकिस्तान तक रहते हैं। तो ईरान बोलता है कि भाई पाकिस्तान का Balochistan और मेरा सिस्तान प्रोविंस, ये सिस्तान Balochistan ईरान का होना चाहिए। और पाकिस्तान ये बोलता है कि भाई Balochistan तो हमारा है, सिस्तान में जो आपके बल्कि बलूची रहते हैं उनके रिश्तेदार जो हैं वो हमारे यहाँ पर के जो Balochistan वाले हैं उनके हैं। तो अब बार बार पाकिस्तान कई बार ऐसी बात बोलता है कि आप बल्कि सिस्तान हमको दे दीजिए। भाई देखो, पाकिस्तान के साथ समस्या सबसे बड़ी रही ये है कि वो कटोरा लेके किसी के आगे भी पहुंच जाता है, तो वो उसको अब भारत को आगे कटोरा लेके आ जाएगा कि भाई आप मुझे कश्मीर दे दीजिए। ईरान के आगे जाके बोल रहा है उनको कि भैया आप जो है अपना सिस्तान हमको दे दीजिए। तो ये एक कटोरिस्तान है, ये पाकिस्तान नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ईरान और पाकिस्तान के डिफरेंसेस चालू हुए। अब 2002-3 में उस समय जब बेसिकली पाकिस्तान और ईरान के बीच में ये डिफरेंसेस सिस्तान प्रोविंस और Balochistan को लेके बढ़ रहे थे, तो उस समय पाकिस्तान की आईएसआई ने अमेरिका की पेट्रोनेज से ईरान को कंट्रोल करने के लिए अब्दुल मलिक रिगी के सपोर्ट से जांदुल्ला नामक एक संगठन बनाया। अच्छा, अब ये जो जांदुल्ला नामक संगठन बना जिसका लीडर था अब्दुल मलिक रिगी, ये बेसिकली उस समय पाकिस्तान में रह के आईएसआई से सपोर्ट लेके ईरान का जो बॉर्डर है और Balochistan का जो बॉर्डर है, उस बॉर्डर पे जो ईरानियन सिक्योरिटी फोर्सेस डिप्लॉय होते थे, ये बेसिकली उनको टारगेट किया करता था। और ये उनको टारगेट करके क्या करता था कि उनको टारगेट करके ईरान के सिक्योरिटी फोर्सेस को ये संगठन जो है जंदुल्ला ये मारा करता था। अच्छा, अब ईरान को मालूम चल गया कि भाई जांदुल्ला जो है ये अब्दुल मलिक रीगी के लीडरशिप में एक संगठन है। ईरान को मालूम चल गया कि इसको पाकिस्तान और अमेरिका जो है सपोर्ट कर रहे हैं। ईरान को ये मालूम चल गया कि अब्दुल मलिक रिगी जो है ये बेसिकली सारा का सारा पैसा लेता है दुबई से और ये दुबई पहुंच जाता है। एक बार की बात थी 2010 में कि ईरान की जो इंटेलिजेंस थी वो अब्दुल मलिक रीगी के ऊपर पूरी की पूरी एक ऑपरेशन को चला रही थी देखने के लिए कि ये बंदा है कहाँ और करता क्या है। ईरान की इंटेलिजेंस ने 2010 में ये ऑब्जर्व किया कि अब्दुल मलिक रीगी कराची से एक फ्लाइट लेके गया दुबई, और दुबई से इसने फ्लाइट लेके जाना था बिश्केक, सेंट्रल एशिया में। अब हुआ क्या कि ईरान की इंटेलिजेंस ने ये पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन ईरान की गवर्नमेंट को दी। ईरान की गवर्नमेंट को बोला कि ये बंदा अब्दुल मलिक रीगी जो जंदुल्ला संगठन का लीडर है और हेड है और जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को मारता है बॉर्डर पे, ये बंदा इस मोमेंट पे दुबई में है और इसने अगले दिन फ्लाइट पकड़ के दुबई से जाना है बेसिकली बिश्केक। अब ईरान की सरकार ने ईरान की एयरफोर्स को बोला कि भाई ये बंदा जब ये दुबई से फ्लाइट लेके जाएगा बिश्केक, ये फ्लाइट जाएगी पर्शियन गल्फ के ऊपर से, हमारी टेरिटरी के, हमारी एयर स्पेस के ऊपर से, देख लो क्या करना है। ईरान की एयरफोर्स ने उस स्पेसिफिक दिन जिस दिन अब्दुल मलिक रीगी ने दुबई से फ्लाइट पकड़ी और वो दुबई की फ्लाइट से जब वो जा रहा था बिश्केक, और जब वो फ्लाइट दुबई से उड़ती हुई पर्शियन गल्फ के ऊपर पहुंची, तो पर्शियन गल्फ के ऊपर जैसे ही ये सिविलियन एयरक्राफ्ट जा रहा था, इसके चारों तरफ ईरान के एयरफोर्स के जहाज आ गए और उन्होंने ईरान के एयरफोर्स के जहाज़ों ने इस जहाज को तुरंत फोर्स लैंडिंग करवाई बंदर अब्बास के एयरपोर्ट पे। अब इन्होंने उस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट को जो दुबई से उड़ के बिश्केक जा रहा था उसकी फोर्स लैंडिंग करवा के ईरान में, उसमें से ईरानियन इंटेलिजेंस को अंदर भेज के जब वो एयरक्राफ्ट लैंड कर गया, अब्दुल मलिक रीगी को बाहर निकाला और बाकी लोगों के साथ एयरक्राफ्ट को उड़वा के बिश्केक भेज दिया। दो दिन के बाद ईरान ने जो है पूरी सरकार ने उनके एक मुहिम चलाकर, एक पूरा कैंपेन चलाकर ये बात सबको पूरे विश्व तौर पर इन्फॉर्म करी कि अब्दुल मलिक रिगी पकड़ा गया। चंद दिनों का उसका ट्रायल चला, उसके बाद उस बंदे को टांग दिया। तो अब्दुल मलिक रिगी के मरने के बाद जांदुल्ला नामक संगठन कंप्लीटली खत्म हो गया। अब 2012 में जांदुल्ला को दोबारा से रिवाइव किया गया और जब इसको रिवाइव किया गया उस समय इसका नाम रखा गया जैशुल अदल। और जैशुल अदल उस समय उसकी लीडरशिप संभाली एक व्यक्ति ने जिसका नाम था बेसिकली अब्दुल रहीम मुल्लाजादे। लेकिन अब्दुल रहीम मुल्लाजादे इसका एक्चुअल नेम नहीं था, ये इसका एक कवर नेम था। इसका एक्चुअल नेम जो है वो है सलाहुद्दीन फारूकी। तो ये बंदे ने अब जैशुल अदल नामक संगठन बनाई। अच्छा, अब जैशुल अदल जब ये 2012 में बनी, उस समय ये व्यक्ति जो था सलाउद्दीन फारूकी, ये बंदे ने फिर से वही काम करना चालू कर दिया 2012 वाला 12 से कि ये ईरान के सिक्योरिटी फोर्सेस को टारगेट किया करता था। 2014 में उस समय Mossad की लीडरशिप में CIA की सपोर्ट से Islamic State of Iraq and Syria ISIS का नामक एक संगठन अबू बकर अल बगदादी की लीडरशिप में बना। अबू बकर अल बगदादी की लीडरशिप में जब ये आईसिस बना, इसका मेन टेरिटरी टेरिटोरियल फोकस था इराक और सीरिया। ये दोनों टेरिटरीज थी ईरान के ऊपर वाली टेरिटरीज। ऑब्जेक्टिव ये था कि Islamic State of Iraq and Syria से बेसिकली ईरान के ऊपर नजर रखी जाए। तो ऑब्जेक्टिव ये इसलिए बनाया गया था आईसिस की भाई इससे हम प्रेशर पॉइंट्स दबाएंगे ईरान के, जिसकी वजह से ईरान के ऊपरी टेरिटरी में अगर इंस्टेबिलिटी क्रिएट कर देंगे, केओस क्रिएट कर देंगे, तो उस इंस्टेबिलिटी और केओस के कारण ईरान के अंदर तक ये रेवरबेट करेगा कि यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। अच्छा, जब ये आईसिस बनी 2014 में, तो आईसिस ने उस समय, क्योंकि ईरान के ऊपर प्रेशर डालना था, तो उस समय आईसिस ने भी और अबू बकर अल बगदादी ने भी 2014 में सलाउद्दीन फारूकी को सपोर्ट देना शुरू करा और जैशुल अदल को सपोर्ट देना शुरू करा। तो आईसिस और जैशुल अदल दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ने लग गए। और क्योंकि आईसिस को कंट्रोल Mossad और CIA कर रही थी और दोनों के दोनों का ऑब्जेक्टिव सिमिलर ये था कि भाई ईरान के रेजीम के ऊपर प्रेशर डाला जाए, तो आईसिस एंड जैशुल अदल, तो जैशुल अदल जो थी वो एक प्रकार की आईसिस की ही फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन बन गई, क्योंकि वो उसके बिहाफ पे Balochistan की टेरिटरी में काम कर रही थी। अब इसको टैकल करने के लिए अब ईरान ने क्या किया, ईरान की इंटेलिजेंस ने लीवा अल जेनबियोन नामक एक संगठन बनाई। लीवा अल जेनबियोन नाम की जब ये संगठन ईरान ने 2014 में बनाई, तो लीवा अल जेनबियोन के तहत ईरान ने पाकिस्तान के शियाज को रिक्रूट करना शुरू कर दिया।
अब पाकिस्तान के शियाज को रिक्रूट करके इस संगठन लीवा अल ज़ैनबियन का हिस्सा बनाया, उनको ट्रेनिंग देके उनको सीरिया भेजना शुरू कर दिया। अब सीरिया में बशर अल असद की सरकार थी। अच्छा, अब सीरिया में जब ये लोग गए तो उस समय क्योंकि ये पाकिस्तान के शियाज जो थे इनको ट्रेन करके ईरान की ओर से भेजा गया, तो वहां पर जाके ईरान ने कंट्रोल्ड इंस्टेबिलिटी थ्योरी, सीआईटी का एक कॉन्सेप्ट होता है इंटेलिजेंस फ्रेटर्निटी में, उसका प्रयोग किया। कंट्रोल्ड इंस्टेबिलिटी थ्योरी के तहत ईरान ने पाकिस्तान के शियाज का प्रयोग करके सीरिया में शियाज के ऊपर ही शियाओं से ही अटैक करवाया। अब आप सोचेंगे कि ये तो बड़ी बेवकूफ़ी वाली बात है, लेकिन इसमें कोई बेवकूफ़ी नहीं, इसके पीछे का खेल है। खेल ये है कि यदि एक शिया शियाज के ऊपर ही अटैक करेगा तो सबसे पहले पूरे विश्व स्तर पर सारे शिया मुसलमान कौन से देश को देखेंगे? ईरान को देखेंगे। वो कहेंगे कि भाई देखो सीरिया में शिया मुसलमानों के ऊपर अत्याचार हो रहा है। और जब पाकिस्तान के शियाज सीरिया गए, सीरिया जाके उन्होंने शिया मुसलमानों पर अटैक किया, इससे ईरान को एक फ्रंट मिल गया सीरिया के अंदर एक्ट करने का। और जब ईरान ने ये फ्रंट खोल के ये बोला कि भाई अब हम शिया मुसलमानों को सीरिया में बचाएंगे, तो जैसे ही वो सीरिया के मुसलमानों को और शिया मुसलमानों को वहां पर बचाने के लिए गए, तो ईरान को उस समय रशिया ने अपने तहत सीरिया के, क्योंकि रेजीम से रशिया का रिलेशनशिप बड़ा क्लोज है, तो रशिया ने सीरिया के साथ मिलकर ईरान को सीरिया के अंदर एंट्री दी। तो सीरिया के अंदर एंट्री देते ही ईरान को ये इस्लामिक स्टेट के ऊपर नजर रखने का पूरा मौका मिल गया। अब अमेरिका को ये बात समझ आ गई, अमेरिका को समझ आ गया कि भैया हमने Islamic State of Iraq and Syria बनाया था कि सीरिया के अंदर रह के ईरान के ऊपर नजर रखेंगे, और यहाँ पर सीरिया ने रशिया के साथ रिलेशन इंप्रूव करा हुआ अपना, उनके गहरे रिश्ते होने के कारण रशिया और सीरिया ने मिलकर ईरान को सीरिया में इस्लामिक स्टेट के ऊपर नजर रखने के लिए मौका दे दिया। तो ये एक दूसरे को इस तरीके से काउंटर कर रहे थे। लेकिन जैशुल अदल उस समय Islamic State of Iraq and Syria का एक फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन बन गई थी। ईरान शिया मुसलमानों को प्रोटेक्ट करने के लिए अपनी टेरिटरी से लेकर सीरिया तक चला गया था, तो ईरान को एक पैन शिया पूरा एक थिएटर मिल गया कंट्रोल करने के लिए, ये बोलने के लिए कि भाई विश्व तौर पर शिया मुसलमानों के अगर कोई रक्षक है तो वो केवल हम हैं। अच्छा, अब इस केस में देखिए खेल आगे कैसे बढ़ा। जब ये 2014-15 में हो रहा था तो 2015 की बात है कि उस समय का अमेरिका का राष्ट्रपति ओबामा भारत आया, उसने भारत में एक विजिट करी। जब वो भारत में विजिट करने आया तो उस समय भारत की सरकार को ओबामा ने एक पेशकश करी। उसने ये बोला कि भाई देखो हमारे पास एक एयर डिफेंस सिस्टम है जिसका नाम है पेट्रियट, तो ये एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, आप इसको हमसे खरीद लो। देखो अमेरिका को हर चीज़ को कहीं ना कहीं बेचना ही होता है, तो अमेरिका ने ये प्रपोजल दिया कि भाई आप ये पर्टिकुलर जो है एयर डिफेंस सिस्टम हमसे खरीद लो।
अब हुआ क्या कि इंडिया ने उस समय पेट्रियट को पढ़ा और समझा और इंडिया ने उस समय ओबामा को बोला कि आप हमें कुछ समय का समय दीजिए, हम इसको एक बार गो थ्रू करते हैं कि पेट्रियट क्या है, उसकी क्या टेक्निकल स्पेसिफिसिटीज़ हैं, हमारे काम का है या नहीं है। 2016 में इंडिया ने देखा कि भाई हमारे पास और क्या विकल्प है। एक विकल्प हमारे पास पेट्रियट का ये था कि पेट्रियट के सामने एक बड़ा अच्छा सिस्टम था जिसका नाम था बेसिकली ट्रायम्फ 400, जो कि एस फोर हंड्रेड नाम से भी जाना जाता है, जो कि रशिया का था। जब हमने एस फोर हंड्रेड को और पेट्रियट को कंपैरेटिवली स्टडी किया तो हमने 2016 में अमेरिका में उस समय के जाते हुए राष्ट्रपति ओबामा, क्योंकि अमेरिका में 2016 में चुनाव थे, हमने अमेरिका को बोल दिया कि भाई हमें आपका पेट्रियट जो है वो ज़्यादा अच्छा लग नहीं रहा है, तो आप अपने पेट्रियट को देख लीजिए, हम जो है हो सकता है कि शायद एस फोर हंड्रेड की ओर जाएं। अब ओबामा को ये बात पसंद नहीं आई, तो ओबामा ने उस समय सोचा कि किस तरीके से भारत को बदनाम किया जाए। तो उस समय ओबामा ने अपने CIA वालों को बोला कि भाई कुछ देखो कि किसी तरीके से मैं जाने से पहले कुछ बदनामी भारत की करके चला जाऊं। और उस समय ये हुआ कि CIA के ऑपरेटिव्स जो इस्लामिक स्टेट को कंट्रोल कर रहे थे, पूरे के पूरे पाकिस्तान से लेते हुए इराक सीरिया के बेल्ट तक, उन्होंने ये देखा कि भाई ये जो ईरान पाकिस्तान की बाउंड्री है, इस ईरान पाकिस्तान की बाउंड्री पे 1980 से, अगर आपको याद होगा, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ये बात बोली थी कि 1980 के दशक से ईरान की मदद लेके भारत Balochistan में एंटर करके Balochistan में कंट्रोल्ड इंस्टेबिलिटी करवा रहा था। अब हुआ क्या उस समय कि भारत का एक ऑपरेटिव जिसका नाम Kulbhushan Jadhav था, जो कि एक प्राइवेट एक्टिविटी के लिए उस समय वहां पर प्रेजेंट था, CIA वालों को नजर लगी कि ये बंदा यहाँ पर घूम रहा है। उन्होंने क्या करा कि भाई अब CIA वाले खुद तो करेंगे नहीं, तो CIA ने वो इन्फॉर्मेशन Kulbhushan Jadhav की जो है वो पास ऑन करी जैशुल अदल को, क्योंकि जैशुल अदल उस समय जो है सलाउद्दीन फारूकी जो है वो तो बेसिकली पाकिस्तान के कंट्रोल से काम कर रहा था। जैशुल अदल ने क्या किया कि उसने, क्योंकि वो Balochistan और ईरान की बाउंड्री पे हमेशा ऑपरेट करा करता था, तो उसको उस एरिया की टोपोग्राफी और टेरेन बहुत अच्छे से पता थी। तो उन्होंने तुरंत जो है उस बाउंड्री के इलाके के पास एक छोटे से गांव से Kulbhushan Jadhav को अरेस्ट कर लिया और Kulbhushan Jadhav को पकड़ के वहां से जैशुल अदल के लोगों ने उसको जाकर आईएसआई को एक रैंसम पे, यानी कि एक फिरौती की रकम पे जाके उसको बेच दिया। अब इससे ये हुआ कि भाई आईएसआई वालों को जो है पैसा जो उन्होंने देकर Kulbhushan Jadhav को पकड़ लिया, और जैसे ही आईएसआई ने Kulbhushan Jadhav को पकड़ा तो अमेरिका के दबाव से पाकिस्तान ने Kulbhushan Jadhav के ऊपर एक पूरा नैरेटिव चालू कर दिया कि ये तो raw का ऑपरेटिव है, ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को तबाह करने आया था, और ये देखिए चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर नहीं बनेगा, आप जो मर्जी कर लीजिए पाकिस्तान, आपका China Pakistan economic corridor China आप जो मर्जी कर लीजिए नहीं बनेगा।
हम इसको नहीं बनने देंगे, क्योंकि ये हमारी सोवरेन टेरिटरी से पास करता है कश्मीर की। और सबसे बड़ी बात, अगर ये बनता है तो ये पाकिस्तान को एम्पावर करेगा, ये दोनों चीज़ें नहीं होंगी। आप जितनी मर्जी कोशिश कर लो, 2014 से लगे हो आप चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने में, 10 साल हो गए। 10 साल में तो हमारे यहाँ पर मतलब एक पुल भी बन जाता है बहुत आराम से, आपका एक कॉरिडोर नहीं बन पाया चाइना का, जो कि ओवरनाइट अस्पताल बनाने की क्षमता रखता है। तो सबसे बड़ी चीज़ क्या थी कि उस समय CIA के प्रेशर में जब ये बात हुई तो तब वहां पर ये हुआ कि जैश उल अदल ने Kulbhushan Jadhav को पकड़ के अमेरिका के बिहाफ पर आईएसआई को दिया और फिर अमेरिका के बिहाफ पे आईएसआई ने एक ग्लोबल लेवल वॉर छेड़ दी Kulbhushan Jadhav को लेके कि देखो भैया पाकिस्तान के अंदर इंस्टेबिलिटी करवा रही है भारत। देखो आप अगर हमारे नॉर्थ ईस्ट में इंस्टेबिलिटी करोगे तो वो ठीक है, आप हमारे पंजाब में इंस्टेबिलिटी करो ठीक है, आप हमारे नक्सलाइट को पैसा दो वो ठीक है, आप हमारे यहाँ पे स्ट्रीट प्रोटेस्ट कराओ वो ठीक है, आप कश्मीर में तंजीम बना के टेररिज्म करो वो ठीक है, और फिर आपको लगता है कि हम चूड़ियां डाल के बैठेंगे। भैया आपका Balochistan बहुत प्रिकेरियस सिचुएशन पे है, इस चीज़ को याद रखिएगा। और चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर नहीं बनेगा, बता रहा हूं आपको, जो करना है आप कर लो। तो ये चीज़ जब पाकिस्तान को दिखी तो उस समय पाकिस्तान ने ये ग्लोबल लेवल पे नैरेटिव चलाया, और ये सारा नैरेटिव सिर्फ इसलिए था क्योंकि ओबामा इस बात से नाखुश हो रखा था कि भैया भारत ने मेरा ट्रायम्फ 400 खरीद के पेट्रियट को रिजेक्ट कैसे किया। अच्छा, अब परिस्थितियां और गंभीर हो गई क्योंकि जब ओबामा का एडमिनिस्ट्रेशन का टर्म खत्म हुआ तो डोनाल्ड ट्रंप इलेक्ट हो गया। अब डोनाल्ड ट्रंप जो है, जब वो आया उसने आके सबसे पहला काम ये किया कि ईरान की न्यूक्लियर डील से उसने अपना पीछा छुड़वा लिया। अब जैसे ही उसने ईरान की न्यूक्लियर डील से अपना पीछा छुड़वाया, ईरान तुरंत वापस रशिया और चाइना के साथ एम्ब्रेस करने लग गया। और जैसे ही उसने ईरान ने रशिया और चाइना का एम्ब्रेस किया, अब ईरान को ये लगने लगा कि भाई न्यूक्लियर डील अगर हमारी कैंसिल कर दी ट्रंप ने तो मतलब फिर से ये हमें तंग करेगा, हमारी स्टेबिलिटी सिक्योरिटी फिर से अफेक्ट होगी। तो ईरान ने तुरंत जो है इस गेम को बिना किसी के पलक झपकने से पहले यमन में खेलना शुरू कर दिया। अब यमन में क्या है कि वहां पर हौती रिबेल्स हैं, वो बेसिकली रहते हैं यमन के नॉर्दर्न वाले इलाके में। उन हौती रिबेल्स जो हैं, उन शियाज को ईरान ने सपोर्ट करके वहां पर सऊदी अरेबिया के ऊपर अटैक करवाने चालू कर दिए। अब इसको काउंटर करने के लिए 2018 में उस समय जो है सऊदी अरेबिया में एक नया नया फुर्तीला लड़का आया था जिसका नाम था मोहम्मद बिन सलमान। अब मोहम्मद बिन सलमान ने ये देखा कि भाई ईरान को तो मैं नक्की कर दूंगा, खुद ही नक्की हो गया इस प्रोसेस में बेचारा। तो ईरान को नक्की करने के चक्कर में उसने क्या करा कि बिना अमेरिका के सपोर्ट के और बिना किसी के पेशेंटली वेट करे हुए उसने बेसिकली ये किया कि उसने इस्लामिक देशों को फ़ोन करके बोलना शुरू कर दिया कि भाई मैं जो है यमन पे आक्रमण करने जा रहा हूँ और इस आक्रमण में मैं ईरान को निपटा दूँगा जो वो प्रॉक्सी वॉर मेरे बगल में कर रहा है, हाउतीज को क्रश कर दूँगा, तो आप अपनी फोर्स भेजिए। अच्छा, अब यमन पे अटैक करना चाहता था मोहम्मद बिन सलमान, उसके लिए उसने फ़ोन लगा दिया पाकिस्तान को। उसने पाकिस्तान को बोला कि भाई तुम चंद लड़के भेज दो। सरप्राइजिंग बात है कि पाकिस्तान की परिस्थिति उस समय खुद बड़ी गंभीर थी और पाकिस्तान ऐसे हालातों से गो थ्रू कर रहा था कि उसको खुद ही नहीं समझ आ रहा था कि उसका खुद का भविष्य क्या है। तो यहाँ पर ऐसी परिस्थिति पाकिस्तान के साथ जब थी तो पाकिस्तान ने उस समय मोहम्मद बिन सलमान के इस कैंपेन को करने से मना कर दिया। पाकिस्तान ने बोला कि भाई मोहम्मद बिन सलमान अभी ये हमारे पास टाइम नहीं है, हम आपके ये यमन के अंदर हूती रिबेल्स को कैप्चर करके उनको टारगेट करने का कैंपेन वाला जो आपका एडवेंचरिज्म है उसको सपोर्ट अभी नहीं कर सकते। अब ये बात सुन के मोहम्मद बिन सलमान जो है एकदम भड़क गया। उसको लगा कि यार ये पाकिस्तान जिसको हम पालते आए हैं अभी तक, इसने हमको कैसे मना कर दिया। तो मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि कोई नहीं, समय आने पर तुम्हें मैं अच्छा सबक सिखाऊँगा, तुम घबराओ मत। अच्छा, 2018 के एंड से मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान को बोलना शुरू कर दिया कि जितना पैसा आपको दिया अब आप लौटाना शुरू करो हमको वापस। अब पाकिस्तान को समझ आ गया कि भैया सऊदी अरेबिया को अपसेट करना तो हमारे लिए भारी पड़ गया, लेकिन कुछ कर नहीं सकते थे। अच्छा, अब समस्या और बढ़ गई। 2019 में क्या हुआ कि जब भारत की सरकार ने अनुच्छेद 370 आर्टिकल 370 को हटाया और हटाने के बाद बोला कि भाई कश्मीर एक हमारा इंटरनल हिस्सा है जिसको हम अपने हिसाब से मैनेज करना चाहेंगे, तो आर्टिकल 370 हमारा एक इरिटेंट हमें लग रहा था, हमने उसको हटा दिया। तो सबसे पहले कंट्री सपोर्ट करने वाली सऊदी अरेबिया आ गई। सऊदी अरेबिया ने तुरंत मोहम्मद बिन सलमान ने बोला कि इंडिया का ये इंटरनल अफेयर है, हम इसको सपोर्ट करते हैं, इंडिया जो मर्जी करे। तो उस सपोर्ट के थ्रू सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के मुँह पर थप्पड़ मारा, उसको सबक सिखाया कि तुमने पिछले साल जब हमने हौती रिबेल्स को टैकल करने के लिए यमन में आपसे फोर्स मांगी थी तो आपने मना करी थी, हम अब भारत के साथ खड़े हैं। तो ये चीज़ देख के पाकिस्तान को भी लगने लग गया कि भैया ये तो बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया हमसे कि भैया अब आज की डेट में तो जो है सऊदी अरेबिया ही हमारे साथ नहीं खड़ा, वो तो भारत के साथ खड़ा, और वो भी सबसे सेंसिटिव इशू जो भारत के साथ हमने अपना अपने दिमाग में बना के रखा था कश्मीर मसला। तो मसला कश्मीर के ऊपर ही अगर मान लीजिए कि भाई अगर सऊदी अरेबिया खड़ा हो जाएगा इंडिया के साथ, तो ये चीज़ देख के तो फिर पाकिस्तान को और खलबली मचने लगी। अब पाकिस्तान ने सऊदी अरेबिया को निगेट करने के लिए क्या करना शुरू कर दिया कि उसने टर्की को इंगेज करना शुरू कर दिया। अब टर्की और सऊदी अरेबिया के बीच में परपेचुअल लड़ाई है। परपेचुअल लड़ाई ये है कि टर्की जो है आज की डेट में ओटोमन एम्पायर को रिवाइव करना चाहता है, और टर्की के इस रिवाइवल से सबसे बड़ा खतरा जो ओटोमन एम्पायर को रिवाइवल का है वो है सऊदी अरेबिया को, क्योंकि ओटोमन एम्पायर की टेरिटरी जब एग्जिस्ट किया करती थी तो उस समय सऊदी अरेबिया का मक्का मदीना की जो होली साइट्स हैं वो टर्की के ओटोमन सुल्तान के पास हुआ करती थी। तो अब अगर टर्की ओटोमन एम्पायर रिवाइव करेगा तो सऊदी अरेबिया का इन्फ्लुएंस घटेगा। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि भाई दोनों के रिवाइवल में प्रॉब्लम ये भी है क्योंकि टर्की भी सुन्नी मुस्लिम देश है और सऊदी अरेबिया भी सुन्नी मुस्लिम देश है, और सऊदी अरेबिया अपने आप को सुन्नी का लीडर कहता है, टर्की कह रहा है कि भैया हम तो पुराने लीडर थे, अब हम वापस आके दोबारा लीडरगिरी करेंगे। तो जब पाकिस्तान ने टर्की को काउंटर इंगेज करना शुरू कर दिया सऊदी को काउंटर करने के लिए, तो आप सोचिए कि उस समय ये होने लग गया कि टर्की के साथ का ये इंगेजमेंट पाकिस्तान का किसी को पसंद नहीं आया, सऊदी अरेबिया को भी नहीं आया, अमेरिका को भी ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आई, क्योंकि टर्की जो है ऑलरेडी रशिया के साथ बहुत ज़्यादा क्लोज हो रहा था, तो अमेरिका तो वैसे ही टर्की को लेकर नाखुश था। तो अमेरिका को भी ये चीज़ पसंद नहीं आई कि भैया टर्की जो है इसके साथ आपको ज़रूरत क्या थी इंगेज करने की। अब जाहिर सी बात है अगर सऊदी अरेबिया निराश होगा तो उसके जो दो पाले हुए बंदर हैं वो भी निराश होंगे। उसमें एक पाला हुआ बंदर यूनाइटेड अरब अमीरेट्स है यूएई, और दूसरा पाला हुआ बंदर बाकी जीसीसी के अंश छोटे देश हैं। तो ये सारे के सारे जो है पाकिस्तान को लेकर निराश हो गए। तो पाकिस्तान एक प्रकार से 2020-21 से कहीं ना कहीं आइसोलेट होना शुरू हो गया। और जब पाकिस्तान आइसोलेट होना शुरू हुआ तो पाकिस्तान के अंदर खलबली मचने लग गई कि भैया अब हमारे साथ कोई भी नहीं खड़ा है, चाइना ही खड़ी है अकेली। तो चाइना की मदद लेके अब पाकिस्तान कितना उछल लेगा। तो पाकिस्तान इस प्रोसेस में 2021-22 से अजीब प्रकार की हरकतें करने लग गया। उसने वो जैश उल अदल नामक संगठन से ईरान के ऊपर फिर से प्रेशर डालना शुरू कर दिया। अच्छा, ईरान उस समय से ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा प्रेशर में और परेशान वैसे ही था। ईरान इसलिए प्रेशर में था क्योंकि दो इवेंट्स हुए थे। इसमें से सबसे पहला इवेंट ये हुआ था कि 2020 में, 2019-20 में ईरान में दो इश्यूज हुए। ईरान के लिए सबसे पहला इशू तो ये एक प्रॉब्लमेटिक इशू आया कि अबू बकर अल बगदादी को डोनाल्ड ट्रंप ने एक ड्रोन स्ट्राइक के थ्रू मरवा दिया। दूसरा इशू ये आया कि 2019-20 के समय में डोनाल्ड ट्रंप का क्योंकि इलेक्शन था तो इलेक्शन से पहले वो कुछ करना चाहते थे। देखो, हर कंट्री के साथ ये होता है। आफ्टर ऑल आपको ये बात एक बहुत ही बड़ी फेमस कहावत है कि वही बॉर्डर पे तनाव है, देखो कहीं अंदर चुनाव है। तो ये अमेरिका के साथ भी चीज़ थी। तो अमेरिका उस समय क्योंकि 2019-20 में इलेक्शन आने वाला था डोनाल्ड ट्रंप का, तो वो इलेक्शन से पहले कुछ करना चाहता था। तो उसने सबसे पहले क्या किया, अबू बकर अल बगदादी जो आईसिस का जिसको खुद ही पाल के रखे थे उसको मरवा दिया, क्योंकि ठीक है उसका यूटिलिटी खत्म हो गया, उसको मार दो, किसी और को देखेंगे। और उसके बाद तुरंत क्या हुआ कि 2019-20 में ईरान का एक मिलिट्री का सीनियर अधिकारी कासिम सुलेमानी को भी अमेरिका ने बम गिरा के मार दिया। अब जब ये दोनों चीज़ें हुई तो ईरान को ये चीज़ समझ आ गई कि भैया ये सारा इशू इसीलिए हो रहा है क्योंकि हमारी न्यूक्लियर डील को अमेरिका ने विड्रॉ कर लिया, हमारी सिक्योरिटी एट स्टेक है, तो हमें तो कुछ ना कुछ सिक्योरिटी को लेके करना ही पड़ेगा। और पाकिस्तान जो है उस समय बैठा हुआ था, वैसे ही निराश था क्योंकि पाकिस्तान का सपोर्ट कोई नहीं कर रहा था, टर्की थी, और साथ में थोड़ा बहुत अमेरिका जो है वैसे ही निराश तो था ही क्योंकि आप टर्की से एंगेज कर रहे हो, पर अमेरिका के साथ समस्या ये भी है कि वो पाकिस्तान को ना डंप नहीं कर सकता है। तो पाकिस्तान को उस समय उसने कोट करना शुरू किया। 2021-22 में पाकिस्तान को फिर से प्रेशराइज करा अमेरिका ने, और अमेरिका ने उसको ये बोला कि आप ईरान पे दबाव डालिए।
और ईरान पे दबाव डालने का सबसे मतलब तरीका, सिंपल तरीका क्या है कि भाई जैशुल अदल संगठन जो आपने बनाया हुआ है उसको बोलिए कि ईरान के लोगों को बॉर्डर पे मारता रहे, ताकि अगर ईरान पाकिस्तान बॉर्डर वोलेटाइल रहेगा तो ईरान के ऊपर प्रेशर रहेगा। अच्छा, 2021-22 में क्या हुआ, अब बाइडन आ गया था। बाइडन सोता रहता है, आपको मालूम है, वो कभी कभी जागता है। जैसे ही एक बार बीच में जागा तो उसने तुरंत पाकिस्तान को बोला जैशुल अदल का आप सपोर्ट कीजिए, जैशुल अदल को बोलिए कि भैया ईरान के ऊपर प्रेशर डाले। उसने बाइडन ने फिर एक बार जागा दोबारा, तो उसने 10 सेकंड के लिए जागा था तो फोन कर दिया इसराइल को, इसराइल को Mossad को बोला कि भाई आप एक काम करो, Islamic State of Iraq and Syria का जो हेड था, आईसिस का हेड अबू बकर अल बगदादी, वो तो मर गया है, पर एक काम ये करो कि ईरान के ऊपर दबाव डालने के लिए आईसिस का रिवाइवल करो। अब Mossad ने क्या किया उस समय 2020, 21, 22 में कि भैया अमेरिका के प्रेशर को फॉलो करते हुए या अमेरिका के इस कमांड को मानते हुए उन्होंने इराक में फिर से जाकर आईसिस के सेल्स को रिवाइव करना शुरू कर दिया। अब एक जगह पर Mossad इराक में बैठ के आईसिस के सेल्स को रिवाइव करके ईरान पे दबाव डाल रही है, दूसरी जगह अमेरिका के आगे लेटा हुआ जमीन पे पाकिस्तान एक थप्पड़ खा के तुरंत जो है जैशुल अदल का प्रयोग करके ईरान के अंदर इंस्टेबिलिटी क्रिएट कर रहा है, बॉर्डर पे उनके लोगों को, सिक्योरिटी फोर्सेस को मार रहा है। और 2023 में यही हुआ कि जैशुल अदल के एक छोटे से कंटिंजेंट ने 2023 के नवंबर के महीने में ईरान बॉर्डर पे ईरान के 11 सैनिक मार दिए। और नवंबर के महीने में जब ये हत्या हुई 11 सैनिकों की जैशुल अदल के तहत, उस समय बेसिकली ईरान ने पाकिस्तान को धमका दिया। ईरान ने बोला कि देखो पाकिस्तान, तुम्हें इसका बदला लेके दिखाएंगे अब हम। अब पाकिस्तान डर गया, पाकिस्तान को मालूम था कि कुछ होने वाला होगा। तो आपको जान के बड़ी आश्चर्य होगा कि 2023 के दिसंबर के महीने में 11 सैनिक मारने के बाद पाकिस्तान का आर्मी चीफ जो है ये तुरंत उठ के वॉशिंगटन चला गया। ये वॉशिंगटन जाके वहां पर बड़े बड़े लोगों से मुलाकात करने लगा कि ईरान हमको धमकी दे रहा है, ईरान बोल रहा है कि हम ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे। तो अमेरिका ने उसको बोला कि तुम टेंशन मत लो, कुछ नहीं करेगा, हम तुम्हें कुछ आर्म्स एमुनिशन बेचेंगे, तुम वो आर्म्स एमुनिशन खरीद लो। अब पाकिस्तान बोला कि अच्छा, अगर हमें आर्म्स एंड एमुनिशन खरीदना है तो मतलब कुछ पैसा निकालना होगा, तो ठीक है हम खरीद लेंगे आपसे, लेकिन आप हमको बचा लीजिएगा अगर ईरान ने कुछ किया। अब जैसे ही ये बात हुई कि भैया अमेरिका ने बोला कि आप कुछ आर्म्स एंड एमुनिशन हमसे खरीद लेना, तो ये चीज़ की भनक लग गई चाइना को। चाइना जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में बता रहा हूँ जो नहीं बनेगा, वो बेचारा वहां पर बैठा हुआ, उसको ये लगने लगा कि भाई अमेरिका ने अगर ये बात बोली है, और वो भी 2023 के दिसंबर के महीने में, जब इसराइल और अमेरिका एक तरीके से हमास के खिलाफ ऑलरेडी युद्ध लड़ रहे हैं, तो उस समय चाइना को ये बात लगी दिसंबर 2023 पिछले महीने ही कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि भैया ऐसी परिस्थिति क्रिएट हो जाए कि अमेरिका वापस से पाकिस्तान को अपने एम्ब्रेस में ले ले।
अपनी गोद में बिठा ले। क्योंकि अगर ये पाकिस्तान का आर्मी चीफ अभी होके आया और उसको अमेरिका ने अश्योरेंस दिया है, मतलब अमेरिका पाकिस्तान के साथ कुछ बड़ा सोच रहा है। अब ऐसे ऐसे शगुफों को और स्ट्रेंथन करने के लिए कभी कभी भारत के ऊपर प्रेशराइज करने के लिए क्या होगा कि भाई पाकिस्तान में उनके ब्रिटिश ऑनवॉय जो हैं वो कभी चले जाएंगे पीओके, कभी पाकिस्तान का खुद का जो अमेरिका, पाकिस्तान में अमेरिका का जो एम्बेसडर रह रहा है डेविड ब्लूम जो है वो कभी चला जाएगा बेसिकली पीओके में। तो भारत को भी प्रेशराइज करते रहते हैं ऐसी हरकतें करके, विजिट्स कर करके। हम जानते हैं ये सब चीज़ें जो हो रही हैं। तो ये हुआ कि चाइना को लगा कि नहीं भैया, अमेरिका का प्रेजेंस अब मैं पाकिस्तान के अंदर नहीं होने दे सकता, पाकिस्तान को अब मैंने अपना कॉलोनी बना रखा है। तो अमेरिका को उसने बोला कि भैया इसको यहाँ से बाहर करना पड़ेगा। लेकिन उसको ये बात मालूम थी कि ईरान तो रिटेलिएट करेगा, तो चाइना ने फ़ोन उठा के ईरान से बात करी, ईरान को पूछा कि आप कुछ करेंगे? ईरान ने बोला हम तो बदला लेंगे, एक ऐसे टाइम पे लेंगे जब इनकी हालत ख़राब होगी। और वही हुआ कि अगर आप पिछले एक हफ्ते में देखते हैं तो ईरान ने क्या क्या किया। सबसे पहले उसने जैशुल अदल का बदला जो उसके ग्यारह सैनिकों को मारा था उसको टारगेट करने के लिए उसने पाकिस्तान पे अटैक किया। दूसरा क्या हुआ कि उसने, ईरान ने कहाँ अटैक किया? ईरान ने सीरिया में अटैक किया। सीरिया में अटैक क्यों किया? क्योंकि सीरिया में अमेरिका घुस चुकी है ऑलरेडी और आज की डेट में CIA वाले वहां पर आईसिस का रिवाइवल कर रहे हैं, तो उसने CIA के ऊपर एक प्रकार का इनडायरेक्ट अटैक किया। तीसरा अटैक उसने कहाँ किया? उसने अभी पिछले हफ्ते Mossad के हेड ऑफिस को, जो Mossad का स्टेशन ऑफिस था इराक के अंदर, उसको अटैक किया। तो अब आप खेल समझ रहे हैं कि ईरान ने तीन जगह पर फ्रंट खोल दिया। ईरान ने पाकिस्तान को जो अटैक किया वो आउट ऑफ द ब्लू नहीं था, वो बदला था, वो उसने लेना था। अच्छा, दूसरा उसने सीरिया और इराक में अटैक इसलिए किया क्योंकि दोनों जगह पर आईसिस का रिवाइवल हो रहा था और आईसिस का रिवाइवल सीरिया में यूएसए की CIA कर रही थी और सीरिया के बाद इराक के एरिया में Mossad कर रही थी। तो उसने दोनों को बता दिया कि भैया ये अब दोबारा इसका रिवाइवल तो मैं होने नहीं दूंगा। अच्छा, अब जब ये पाकिस्तान के ऊपर अटैक हुआ तो सबसे बड़ी बात पता है क्या थी? सबसे बड़ी बात ये थी कि बहुत सारे लोग उस समय ये लिखने लग गए कि अब देखो पाकिस्तान वापस अटैक करेगा, उन दोनों ने अपने राजदूत वापस बुला लिए हैं, अब इन दोनों के बीच जंग छिड़ जाएगी, ये होगा। कुछ नहीं हुआ। चाइना आया, चाइना ने ईरान को बोला कि देखो ऐसा है, तुमने अपना बदला लेना था ले लिया, लेकिन अब एक चीज़ को समझो। चाइना ने ईरान को बोला, देखिए खेल कैसे होता है, चाइना ने ईरान को बोला कि भैया देखो तुमने अपना बदला लेना था ले लिया, लेकिन इस बेचारे का भी तो देखो, ये भूखा नंगा पाकिस्तान, इसमें यहाँ पर भी तो चुनाव है, तभी तो बॉर्डर पे तनाव है। तो एक काम करो, तुम इसको एक जगह आइडेंटिफाई करके दे दो, ये बेचारा वहां पर जाके दो बिजली बम गिरा आएगा, लेकिन उसके बाद तुम दोनों एकदम बैठ के भाई सुलह कर लो, क्योंकि देखो चाइना ने ईरान को भी बोला कि देखो भैया ज़्यादा हरकतें मत करना, क्योंकि अगर अमेरिका आ गया ना पाकिस्तान में तो अमेरिका के पाकिस्तान में घुसने से चाइना ने बोल दिया कि हमको तो छोड़ो जो होगा होगा, ईरान तुम समझ लेना बेटा, तुमको निपटा देगा वो, क्योंकि तुम्हारे को वो पाकिस्तान में रह के भी काउंटर करेगा, तुम्हें अफगानिस्तान के थ्रू तालिबान के वहां पर भी रह के काउंटर करेगा, तुम्हें इराक और सीरिया तुम्हें हर जगह से लपेट लेगा वो। तो इस रीजन से फिर दोनों के बीच में सुलह करवाई गई और सुलह करवा के पाकिस्तान को बोला कि चलो आओ ठीक है, तुम दो बिजली बम गिरा देना। अभी चार दिन पहले जो है पाकिस्तान गया, दो बिजली बम गिरा आया ईरान में, और देखो रात को बिजली बम गिरा, अगले दिन सुबह एकदम से खड़े होके बोलने लग गए आओ आओ बैठ के सुलह करें, हम अपने रिश्ते पुराने जैसे करेंगे, अब तो हम सबसे मजबूत रिश्ते करेंगे। तो ये सारा खेल है। तो ये चीज़ अब आपको समझ आ जानी चाहिए कि यहाँ पर जो ये geopolitics है ये इसी प्रकार से चल रही है। तो ये जो पूरा चाइना का जो रोल रहा, इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए कि यहाँ पर सबसे बड़ी अगर विक्ट्री हुई है ईरान और पाकिस्तान के इशू में, तो इस ईरान पाकिस्तान के इशू में अमेरिका की और किसी और की नहीं, सबसे बड़ी विक्ट्री चाइना की हुई है। क्योंकि चाइना ने ईरान पाकिस्तान की सुलह करवा के अमेरिका की स्पेस पाकिस्तान में घटा दी है। और अगर अमेरिका की स्पेस पाकिस्तान की अंदर घटेगी, चाइना की स्पेस बरकरार रहेगी, तो चाइना की स्पेस पाकिस्तान से लेके अफगानिस्तान तक बरकरार रहेगी। यानी कि चाइना आज की डेट में अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ईरान से लेके अपनी स्पेस हर जगह बरकरार रखता हुआ अमेरिका पे नज़र रखेगा और ये सारे स्टेट्स एक प्रकार के बफर स्टेट्स बन चुके हैं आज की geopolitics में। तो I hope ये थोड़ा सा लंबा वीडियो ज़रूर था, लेकिन ये कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन अब आपको पूरी एक एक धागे की तरह से क्लियर हो गई होगी। धन्यवाद।